हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं पृष्ठ रसायन के बारे में, surface chemistry. ये चैप्टर जो आपका है ये क्लास ट्वेल्थ का फोर्थ चैप्टर है। वैसे तो ये सिर्फ ट्वेल्थ क्लास में भी है, लेकिन ये आपका बीएससी फर्स्ट ईयर के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें जो आपका physical chemistry होता है उसके अंदर उस पूरे का पूरे दो चैप्टर को एक हम आपका कंपेयर करता है, मतलब कि इसके अंदर दो चैप्टर बीएससी फर्स्ट ईयर के भी हैं और ट्वेल्थ तो कंप्लीट इसमें है ही। तो ये जो आपके नोट्स हैं बहुत ही आसान तरीके से लिखे हुए हैं, थोड़ा सा हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं उत्प्रेरक की। तो उत्प्रेरक क्या होते हैं? उत्प्रेरक वे होते हैं जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को बढ़ा दें या घटा दें। जैसे एक उदाहरण दे रखा है यहाँ पे के सी एल ओ थ्री का। क्या लक्षण होते हैं जी? डी ब्लॉक के जो तत्व होते हैं वो उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। अभिक्रिया के फलस्वरूप उत्प्रेरक की केवल बहुत ही थोड़ी मात्रा चाहिए होती है और इसकी सिर्फ भौतिक अवस्था चेंज होती है और कोई भी चेंज नहीं होती। उत्प्रेरण, उत्प्रेरक की उपस्थिति में होने वाली अभिक्रियाओं को उत्प्रेरण कहलाते हैं। उत्प्रेरक क्या था? जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को बढ़ा दे या घटा दे। और उत्प्रेरण क्या है? जो उत्प्रेरित होती हैं, किसी उत्प्रेरक को जो किसी रिएक्शंस को करता है उस अभिक्रियाओं को उत्प्रेरण कहते हैं। नेक्स्ट के सी एल ओ थ्री के बारे में बता रखा है। उत्प्रेरण के प्रकार समांगी और विषमांगी। समांगी में क्या होगा कि जो बहुत आपका, उत्प्रेरक की भौतिक अवस्था होगी और अभिकारक की होगी, वो दोनों सेम है, उनकी अगर फेज सेम है तो उसे बोलते हैं समांगी उत्प्रेरण। और अगर उनकी अलग अलग है, अभिकारक और उत्प्रेरक दोनों की भौतिक अवस्था अलग अलग है तो उसे विषमांगी बोलते हैं। एक नोट इसमें ध्यान रखना है थोड़ा सा अपवाद टाइप में कि यदि अभिकारक उत्प्रेरक दोनों की दोनों अवस्थाएं ठोस हैं तब भी उसे विषमांगी उत्प्रेरण ही कहा जाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अभिक्रियाओं के आधार पर उत्प्रेरण के प्रकार क्या है? सबसे पहला धनात्मक उत्प्रेरण। तो जो किसी अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है कोई पदार्थ, वे उत्प्रेरक जो अभिक्रिया के वेग को बढ़ाते हैं धनात्मक उत्प्रेरक। जैसे कि यहाँ पे एफ काम करता है। ऋणात्मक जो कि अभिक्रिया वेग को घटा दे, जैसे कि एग्जाम्पल स्व उत्प्रेरण। स्व उत्प्रेरण उन्हें बोलते हैं, स्व मतलब अपने आप। तो कोई सी अभिक्रिया ऐसी होती है जिसमें जो बनने वाला उत्पाद है वो अपने आप ही उत्प्रेरक का कार्य करे। किसी अभिक्रियाओं में जो उत्पाद बनता है वो अपने आप ही अगर उत्प्रेरक का कार्य करे तो उसे बोलते हैं स्व उत्प्रेरक। जैसे कि एग्जाम्पल यहाँ पे दिखा रखा है। उसके बाद आता है उत्प्रेरक वर्धक। उत्प्रेरक वर्धक नाम ही बता रहा है, उत्प्रेरक वर्धक। इसका मतलब क्या है कि जो वे पदार्थ जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को बढ़ाते हैं, जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को बढ़ाते हैं वो उन्हें क्या कहते हैं? उत्प्रेरक वर्धक। जैसे कि हैबर विधि से जब हम अमोनिया का निर्माण करते हैं, सॉरी यहाँ पे मिसप्रिंट है थोड़ा, N two plus three H two आना था, कहाँ पे? यहाँ पे, जहाँ मैंने फिलहाल ये सर्कल ले रखा है N two plus three H two. तो यहाँ पे एफ ई और एम ओ, एफ ई तो उत्प्रेरक है, जो एम ओ है वो क्या है? उत्प्रेरक वर्धक है। उत्प्रेरक विष जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को घटाता है। एंजाइम किन्हें कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंजाइम वाला। अगर आप यूपी बोर्ड में है, सीबीएसई बोर्ड में है, कोई से में भी, या फिर बीएससी फर्स्ट ईयर में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है एंजाइम का। एंजाइम क्या होते हैं? उच्च अणुभार वाले या नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक होते हैं।
ये वैसे एक प्रोटीन ही है, प्रोटीन को जो प्रोटीन्स होते हैं वही एंजाइम होते हैं। सभी एंजाइम प्रोटीन होते हैं लेकिन सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं। All enzymes are protein but all proteins are not enzymes. तो कौन होते हैं एंजाइम? नाइट्रोजन के उच्च अणुभार वाले यौगिक जिनका अणुभार दस हज़ार से ज़्यादा होता है, जो कि ऐसे पदार्थ जो जैव रासायनिक अभिक्रियाओं में उत्प्रेरक का कार्य करते हैं, एंजाइम उत्प्रेरण कहलाते हैं। जो जैव रासायनिक अभिक्रियाओं में उत्प्रेरक का कार्य करते हैं, जैसे कि हमारे जो पेट वगैरह में जो होती है ना, स्टोमक में जो रिएक्शंस होती हैं, ये एग्जाम्पल दे रखे हैं आपको थोड़े से। एंजाइम की क्रियाविधि क्या है, या जैसे ये है, ये क्या है, एक एंजाइम है और ये है अभिकारक। तो जो एंजाइम होते हैं ये अपने आप को इस तरह से ढाल लेते हैं ताकि इसके अंदर जैसे लॉक और की होता है ना, मतलब ताला और चाबी आपस में कंबाइन हो जाता है, इसी तरीके से ये भी अपने आप को ढाल लेते हैं और उसके बाद क्या बना है कॉम्प्लेक्स, और उसके बाद दोनों के दोनों यहाँ से अलग हो जाएंगे। इसके बाद इनके गुण या उत्प्रेरक की विशेषता क्या होती है, ये दिखा रखी है आपको कि जो उत्प्रेरक है किसी अभिक्रिया को प्रारंभ नहीं करता, इसकी उपस्थिति में जो साम्यावस्था जल्दी प्रारंभ हो जाती है, बहुत थोड़ी सी मात्रा चाहिए उत्प्रेरक की, तो आपकी एंजाइम की भी। और ये स्पेशलिस्ट होते हैं, स्पेशलिस्ट मतलब जैसे कि मान लो मैंने आपका एमएससी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से की हुई, तो मैं केमिस्ट्री का टीचर हूँ, तो मैं सिर्फ केमिस्ट्री का स्पेशलिस्ट हो गया आपका, एमएससी मतलब स्पेशलिस्ट, विशेषज्ञ जिसे बोलते हैं। तो इसी तरह से जो एंजाइम्स होते हैं वो भी स्पेशल आपके स्पेशलिस्ट होते हैं। स्पेशलिस्ट आपको पता ही है कि ये स्पेशलिस्ट है, इसका स्पेशलिस्ट है, विशेषज्ञ है इसका, तो उस तरह से होते हैं। मतलब एंजाइम किसी एक ही रिएक्शन को उत्प्रेरित कर सकते हैं, सभी रिएक्शंस को आपका उत्प्रेरित नहीं कर सकते। आगे बढ़ते हैं, एंजाइम करता क्या है आपका, उत्प्रेरक करता क्या है, जो एक्टिवेशन एनर्जी है ये वाली, इसको कम कर देता है। ये एक बैरियर होता है जिसको पार करके जाना होता है अगर आपको उत्पाद बनाना होता है। अगर आपको उत्पाद बनाना है तो ये बैरियर क्रॉस करना होगा। जैसे अगर आप इस क्लास में तो अगली क्लास में जाएंगे तो इसे बैरियर को आपको क्रॉस करना पड़ता है। नेक्स्ट, क्या कारण है कि उत्प्रेरक किसी अभिक्रिया के वेग को बढ़ा देता है, क्योंकि वो सक्रिय ऊर्जा को घटा देता है। सिद्धांत है इसके दो, तैयार कर लेना इन्हें अच्छे से, आ जाते हैं आदि उसमें भी आ रहे हैं आपका, जो कि प्रतिदर्श प्रमाण पत्र है। कोलाइड अवस्था पूरा चैप्टर है जी बीएससी फर्स्ट ईयर में। कोलाइड अवस्था, कोलाइड विलयन क्या होता है, ऐसा विलयन जिनके अणुओं का जो आकार होता है, जो इनके आकार होता है वो कहाँ से होता है, दस एंगस्ट्रॉन्ग से एक हज़ार एंगस्ट्रॉन्ग के बीच होता है। प्रकार मतलब जैसे विलय और विलायक होता है ऐसे इसके अंदर विलय का मतलब तो इसमें परिक्षिप्त परावस्था से है, और माध्यम मतलब जो विलायक है वो क्या है, प्रक्षेपण माध्यम। अब बात करते हैं वास्तविक विलयन क्या होता है, जिनका जो आकार है दस एंगस्ट्रॉन्ग से छोटा होता है और एक हज़ार एंगस्ट्रॉन्ग से जिनका बड़ा होगा उन्हें कहेंगे निलंबन। द्रव स्नेही कोलाइड, ऐसे पदार्थ जो द्रव के संपर्क में आते हैं एकदम से कोलाइड विलयन बनाते हैं, द्रव विरोधी जो कि नहीं बनाते। अब इन्हें बनाने की दो विधि हैं, संघनन विधियाँ और प्रक्षेपण विधियाँ। संघनन विधि में क्या करेंगे, संघनन करेंगे। पर्पल ऑफ कासियस बहुत बार पूछा भी जाता है, तो किसका सोल होता है ये, किसका कोलाइड होता है, सोने का, एयू का बनाने की विधि है। विद्युत विक्षेपण या ब्रेडिक आर्क विधि, तो इसमें इस तरह से होता है, आर्क पैदा करते हैं, जैसे दो टर्मिनल होता है प्लस माइनस आपके जो बिजली के तार उन्हें मिलाते हैं आपस में, वहाँ से क्या होगा, आपका पैदा होगा एक फ्यूम, आपका एकदम से चिंगारी उठेगी और वो चिंगारी उसे क्या कर देती है, एकदम से फ्यूज कर देती है। पेप्टीकरण बहुत इंपॉर्टेंट है जी। पेप्टीकरण किसी ताजे बने हुए, आ, किसी ताजे बने हुए कोलाइडी विलयन में के अवक्षेप को किसी विद्युत अपघट्य की सहायता से दोबारा से कोलाइडी विलयन में चेंज करना। क्या होता है पेप्टीकरण? किसी ताजे बने हुए कोलाइडी विलयन में जो कोई ताज़ा बना हुआ कोलाइडी विलयन था उसका आपने अवक्षेप बना दिया, उस अवक्षेप में कुछ ऐसा कोई विद्युत अपघट्य मिलाना ताकि वो दोबारा से किसमें चेंज हो जाए, कोलाइडी विलयन में चेंज हो जाए। तो किसी ताज़े बने हुए कोलाइडी विलयन के अवक्षेप में कोई विद्युत अपघट्य मिलाकर उसे दोबारा से पुनः कोलाइडी विलयन में चेंज करना पेप्टीकरण कहलाता है। तथा जो आपने ये विद्युत अपघट्य मिलाया है इसे बोलते हैं पेप्टीकारक। जैसे कि एग्जाम्पल होता है इसका एफ ई ओ एच के होल थ्राइज में आप F E C L three डालते हो, ये इसका एग्जाम्पल है यहाँ पे पूरा। अपोहन किसे बोलते हैं? अपोहन का मतलब क्या है कि जो आपका कोलाइडी विलयन है उससे अशुद्धियाँ दूर करते हैं आप किसकी विधि से? पार्चमेंट झिल्ली थे, पार्चमेंट झिल्ली द्वारा कोलाइडी विलयन से अशुद्धियों को दूर करने की प्रक्रिया। नेक्स्ट आपका आता है विद्युत अपोहन। विद्युत का आप वहाँ पे विद्युत का यूज करोगे तो इसकी उपस्थिति में बहुत तेजी से इनका अपोहन हो जाता है। अपोहन क्या था? अशुद्धियों को दूर करना। कोलाइडी विलयनों के गुण, ब्राउनी गति, आपको पता है जो कोलाइडी विलयन में होते हैं ना, कोलाइडी विलयन में जो कोलाइडी कण होते हैं वो टेढ़ी मेढ़ी गति करते रहते हैं इस तरह की, तो उसे बोलते हैं आपका ब्राउनी गति। ब्राउन ने इसे देखा था, जिग जैग मोशन बोलते हैं। अब ब्राउनी गति किससे द्वारा प्रभावित होगी? कणों के आकार, आवेश पे। जितना ज़्यादा आवेश होगा उतनी तेजी से आप भागेंगे एक दूसरे के साथ। टेम्परेचर पे भी आपका होता है, क्योंकि टेम्परेचर काइनेटिक एनर्जी के समानुपाती होता है। ताप ज़्यादा होगा तो उनकी गतिज ऊर्जा ज़्यादा होगी। आकार, अगर आकार ज़्यादा होगा तो फिर भागेंगे कैसे, तो आकार कैसा होना चाहिए, छोटा। नेक्स्ट, टिंडल प्रभाव पता ही होगा आपको, जब प्रकाश की किरण पुंज को किसी कोलाइडी विलयन में से हम गुजारते हैं तो उसका जो पथ है वो दिखाई देता है, और अगर सूक्ष्मदर्शी से उसे देखते हैं तो वो कैसा दिखता है, शंकु, टिंडल शंकु जैसा दिखाई देता है, जैसे कि एग्जाम्पल दिखा रखा है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा है। विद्युत कण संचलन, विद्युत कण संचलन क्या है कि विद्युत की उपस्थिति में, जब विद्युत की उपस्थिति में जो कोलाइडी के कण हैं वे धनावेश या ऋणावेश से बने होते हैं, तो वे क्या करेंगे, अपने अपोजिट इलेक्ट्रोड की ओर गति करते हैं, मतलब संचरण। विद्युत की उपस्थिति में कोलाइडी कण के संचलन को ही विद्युत कण संचलन बोलते हैं। जो पॉजिटिव के होंगे वो नेगेटिव की तरफ जाएंगे, जो नेगेटिव होंगे पॉजिटिव। और जब एक ही बीकर में आप दोनों इलेक्ट्रोड डाल देते तो वहाँ पे यूज करना आपको कैन का, कैन मतलब कैथोड वहाँ पे नेगेटिव होगा, बस ये ध्यान रखना, ये तो आपको ध्यान दे रखें। स्कंदन बहुत इंपॉर्टेंट है जी। स्कंदन क्या है? स्कंदन, स्कंदन पेप्टीकरण का बिल्कुल उल्टा है। यहाँ पे क्या करते हो आप कि किसी कोलाइडी विलयन में कोई विद्युत अपघट्य मिला के उसे अवक्षेपित करते। एग्जाम्पल इसका समझ सकते हो, ये तो यह एग्जाम्पल दे रखा है, मैं आपको कॉमन एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे कि दूध एक कोलाइडी विलयन है तो उसमें क्या डाल दो, नींबू डाल दो, तो फट जाएगा वो, अवक्षेप में चेंज हो जाएगा। तो ये क्या है, स्कंदन। अब वो जो आपका फटने के बाद जो बना है पनीर टाइप, उस पनीर में क्या मिला दो, कोई विद्युत अपघट्य फिर से मिला दो, तो ताज़ा बना हुआ अवक्षेप हुआ। उस ताज़े बने हुए अवक्षेप के अंदर क्या डालें आप, कोई आप विद्युत अपघट्य डालें, तो वो कहलाएगा पेप्टीकरण। तो यहाँ ध्यान, ध्यान करना आपको, स्कंदन का मतलब क्या है, उसे फाड़ना, जैसे दूध को फाड़ दिया आपने, किसकी मदद से, नींबू की वजह से। अब जो बना उसको फिर से अगर क्या बना दो आप, उसका कोलाइड विलयन बना दो, तो वो कहलाएगा पेप्टीकरण। तो ये आपका स्कंदन होता है, किसी कोलाइड विलयन में कोई विद्युत अपघट्य मिला के उसे अवक्षेप में बदल देना।
हार्डी शुल्जे नियम बहुत बार आया जी, हार्डी शुल्जे नियम क्या होता है? हार्डी शुल्जे नियम कुछ नहीं है जी, ये स्कंदन की अक्षमता को बताता है। जितना ज़्यादा उसके अंदर पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज होगा वो उतना ज़्यादा क्या होगा, वो उतनी तेज़ी से आपका स्कंदित होगा, उतनी तेज़ी से उसका अवक्षेप बन जाएगा। ये एस आई पे चार पॉजिटिव हैं, सिलिकॉन पे चार पॉजिटिव, ए एल पे तीन होते हैं, कैल्शियम पे दो, एन ए पे एक, आपको पता ही होगा, तो ये सिलिकॉन पे चार कर लेना। नेक्स्ट, स्वर्ण संख्या, इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो बहुत स्वर्ण संख्या भी बहुत बार पूछा गया है। क्या होता है स्वर्ण संख्या? अभी हमने बताया था यहाँ पे, आपने एक दूध लिया, हम एक एग्जाम्पल लेके समझ रहे हैं आपको कि आपने दूध लिया, दूध के अंदर नींबू डाल दिया, फट गया। तो अगर वो क्या कह रहा है कि जो आपका कोलाइडी विलयन है और वो दस एम एल लिया आपने, जैसे आपने दूध की मात्रा दस एम एल ले ली, उसके अंदर आपने क्या डाल दिया, एक M L N A C L डाल दिया, नमक डाल दिया, मतलब नमक से समझ लो दूध फट जाएगा, नमक मतलब नींबू का रस मान लो एक तरीके से। तो उस जो आप उसके अंदर डाल रहे हो उसे फाड़ने के लिए, उसको रोकने के लिए, जो उसकी रक्षा करने के लिए आएगा वो होता है रक्षीकोलाइड। तो रक्षीकोलाइड क्या होता है, जो कि स्कंदन से बता बचाता है, किसे, कोलाइड विलयन को, किससे, जो कि आप स्कंदित करने के लिए विद्युत अपघट्य डालते हो। तो किसी कोलाइड विलयन के दस एम एल में एक एम एल दस परसेंट एन ए सी एल का डालने पर जो स्कंदन होगा, उस स्कंदन को रोकने के लिए जो बाहर से आप रक्षीकोलाइड की मिलीग्राम में मात्रा डालोगे वो उसके लिए स्वर्ण संख्या होती है। दोबारा सुनो, स्वर्ण संख्या क्या है, कोई क्या है, कोलाइडी विलयन है, उस कोलाइडी विलयन का कितना लिया आपने, दस एम एल लिया, उसमें क्या डाल रहे हो, एक एम एल एन ए सी एल डाल रहे हो। तो अब ये क्या करेगा, उसका स्कंदन करना स्टार्ट कर देगा ये एन ए सी एल। अब इसका स्कंदन को रोकने के लिए रक्षी, रक्षा करने के लिए आएगा इसका कोई, तो वो कौन है, रक्षीकोलाइड। तो इसके स्कंदन को समाप्त करने के लिए रक्षीकोलाइड की जो मिलीग्राम में मात्रा होगी वो उसकी स्वर्ण संख्या कहलाएगी। सबसे अच्छा जिलेटिन है क्योंकि इसकी सबसे कम मात्रा चाहिए इतने। कोलाइड विलयन का उपयोग धुएं के अवक्षेपण में किया जाता है। जो धुआं निकलता है ना फैक्ट्री से, तो उसमें अगर आपने कोटरेल का एक प्रयोग कर लिया तो वहाँ से जो कार्बन वगैरह कण होते हैं वो हट जाते हैं, लेकिन इंडिया में ऐसा कुछ होता नहीं वैसे। नदियों का डेल्टा बनने में, नदियों का डेल्टा बनता है। मिट्टी, मिट्टी की प्रकृति होती है ऋणात्मक, ऐसा ही ओ टू सिलिका। और जो आपका होता है समुद्र, समुद्र में जो पानी है उसके अंदर नमक वगैरह होते हैं, तो N A C L K C L, तो उनके अंदर क्या होते हैं, पोटेशियम लवण होते हैं। और पॉजिटिव नेगेटिव अगर आपस में मिलेंगे तो वहाँ से क्या बनाती है, वो डेल्टा बना देती है। जब धनायन ऋणायन आपस में मिलते हैं, अवक्षेप बना देते हैं। औषधियों के निर्माण में औषधि बनाई जाती है इससे, बहते हुए रक्त को रोकने में इसका यूज किया जाता है। जैसे पोटेशियम आपने देखा ना, फिटकरी का यूज करते हैं हम, तो फिटकरी का यूज इसीलिए तो किया जाता है। क्यों किया जाता है? रक्त से उपस्थित सभी कण कोलाइडी कण के आकार के होते हैं, उनकी प्रकृति कैसी होती है, ऋणात्मक। अब ऋणात्मक तो रोकने के लिए क्या लगाना पड़ेगा, धनात्मक। तो फिटकरी के अंदर क्या होते हैं, ए एल I N होते हैं। क्या होता है फिटकरी का सूत्र, K two K two S four into A L two S four का होता है इंटू चौबीस एच टू ओ। पूछा जाता है, लिख लेना, K two S four into A L two S four का होल थ्राइज इंटू चौबीस एच टू ओ। तो इसके अंदर ए एल के हैं, ये क्या है, पॉजिटिव, तो ये आपस में रिएक्शन करके उसे वहाँ पे क्या कर देंगे, थक्का जमा देंगे।
पायस <coughs> सॉरी, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल <coughs> बेल आइकन भी दबा सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसके बारे में कमेंट कर सकते हैं, आपको ये वीडियो कैसी लगी। पायस, पायस क्या होता है? कोलाइड विलयन, जिसमें परिक्षेपण अवस्था या परिक्षेपण माध्यम दोनों ही द्रव होते हैं, ऑयल इन वाटर और वाटर इन ऑयल, मतलब कि पानी में दूध, आपका पानी में आपका तेल मिला दो या तेल में पानी मिला दो, ये दो आपका दूध के लिए एग्जाम्पल दे रखा। उसके बाद <clears throat> पृष्ठ रसायन। पृष्ठ रसायन क्या होता है? रसायन की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम ठोस पदार्थों की सतह तथा उनके सतह पर होने वाले भौतिक और रासायनिक प्रक्रमों का अध्ययन करते हैं, पृष्ठ रसायन कहलाती है। मतलब ये पृष्ठ से रिलेटेड है। तो जो पदार्थ ठोस सतह पर अधिशोषित होते हैं उन्हें अधिशोषक पदार्थ बोला जाता है। जिनका अधिशोषण होगा उन्हें बोलेंगे अधिशोषक, तथा ठोस सतह को अधिशोषक सतह बोलते हैं। अवशोषण क्या होगा? अवशोषण में अधिशोषित अणु अधिशोषक में प्रवेश करके उसके अंदर चले जाते हैं और समान रूप से वितरित हो जाते हैं। जो अवशोषण है वो होता है अंदर, और जो अधिशोषण है वो होता है सतह पे। अवशोषण में अंदर जाएंगे और एक समान रूप से फैल जाएंगे, और अधिशोषण में उसकी पृष्ठ पर रहेंगे लेकिन कहीं ज़्यादा हो सकते हैं, कहीं पे कम हो सकते हैं। तो अधिशोषण वह प्रक्रम जिसमें ठोस की सतह पर अपशिष्ट बलों के कारण द्रव के अणुओं का इकट्ठा होने की क्रिया को अधिशोषण बोलते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं प्रभावित करने वाले टेम्परेचर, दाब, ये इसको प्रभावित करते हैं। भौतिक अधिशोषण को प्रभावित कौन करता है, ये दे रखा है। अधिशोषण अवशोषण में अंतर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, बहुत बार पूछा गया है यूपी बोर्ड में भी। ये आपका Jharkhand board, Madhya Pradesh board, Bihar board, MP board, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आप इसका जो है पीडीएफ है जो मैं वो लिंक जो है आपका, अगर आप कहते हैं तो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, लेकिन वो आप तभी डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल के सब्सक्राइबर हैं तो, ये पहले से हैं या आप अब कर सकते हैं, उसके बाद आपको आसानी होगी उसे डाउनलोड करने में, या फिर आपको इसके स्क्रीनशॉट लेने पड़ेंगे। धन्यवाद आप सभी का।